Hello friends, welcome to my youtube channel G S classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अपने इस वीडियो में TGT PGT sociology practice set number 94 को सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, यह प्रैक्टिस सेट बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है, जिसमें हमने पिछले 15 से 20 सालों में पूछे गए एग्जाम, चाहे वह टीजीटी हो या पीजीटी, असिस्टेंट प्रोफेसर हो या यूजीसी नेट जेआरएफ आदि एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस को इस वीडियो में शामिल किया गया है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आज के प्रैक्टिस सेट में आपके टोटल कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर 94 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज के हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, टोडा की श्रेणी है। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है अनौपचारिक समाज की, ऑप्शन नंबर बी है पारंपरिक समाज की, ऑप्शन नंबर सी है आदिम समाज की और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है स्वच्छंद समाज की। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आदिम समाज की। टोंडा जनजाति आदिम समाज के अंतर्गत आती है। यह तमिलनाडु के नीलगिरि पर्वत पर निवास करते हैं। यह एक पशुपालक विशेषता भैंस जनजातियां हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा सेकंड क्वेश्चन है, मैक्स वेबर द्वारा अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम था। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है सकारात्मक दर्शन शास्त्र, ऑप्शन नंबर बी है अर्थशास्त्र एवं समाज, ऑप्शन नंबर सी है मनुष्य बनाम राज्य और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है समाजशास्त्र के सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अर्थशास्त्र एवं समाज। मैक्स वेबर को आधुनिक समाजशास्त्र को एक विशेष सामाजिक विज्ञान के रूप में प्रतिष्ठित करने वाला समाजशास्त्री माना जाता है। इनकी सर्वाधिक प्रमुख कृति रिटसेप्ट एंड गैसेलसेप्ट थी, जिसकी अंग्रेजी अनुवाद इकोनॉमी एंड सोसाइटी के रूप में सन 1968 में हुआ, जिस जिसमें जो है उन्होंने अपने विचारों को जो है व्यक्त किया है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, आजकल किसी व्यक्ति के सामाजिक मान का आंकलन मुख्यतः किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है पेशा द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है जन्म द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है भू संपत्ति द्वारा और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है आचार विचार की कोटि द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पेशा द्वारा। कुछ समाज वैज्ञानिकों ने परिस्थिति में ऊंच नीच संस्करण एवं सम्मान के भाव को जोड़कर एक व्यक्ति की विभिन्न परिस्थितियों के योग को सामाजिक स्थिति कहा है। नेतृत्व, प्रभुत्व, योग्यता, उपलब्धियां, व्यवसाय तथा पदवी, उपाधि, सदस्यता, सदस्यता, व्यवहार, पोशाक आदि कुछ ऐसे मानक हैं जिनके द्वारा व्यक्ति की सामाजिक परिस्थिति का मूल्यांकन किया जाता है। परंतु वर्तमान समय में किसी व्यक्ति का सामाजिक मान प्रदत्त परिस्थिति न होकर अर्जित परिस्थिति के फलस्वरूप है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक शोध की समस्या अध्ययन प्रणाली सहायता प्रदान करती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कुल मिलाकर अध्ययन के ढांचों को प्रदर्शित करने में। गुणात्मक विश्लेषण के ऐसे रूप को एकल अथवा व्यक्तिगत अध्ययन विधि कहा जाता है, जिसमें किसी एक व्यक्ति, घटना अथवा संस्था का सर्वांगीण अध्ययन किया जाता है। यह शोध विधि की अपेक्षा अध्ययन विश्लेषण का एक उपागम है जो अध्ययन के किसी एक सामाजिक इकाई को उसकी समग्रता में देखने पर बल देता है। इस उपागम का प्रयोग समाज विज्ञानों के अतिरिक्त कानून, व्यापार, जनसंचार के साधनों, जनमत, प्रशासन आदि कई कार्य क्षेत्रों में किया जाता है। सर्वेक्षण शोध की भांति इसमें परिणात्मक विश्लेषण को कम महत्व दिया जाता है। शोध के इस परिप्रेक्ष्य में घटनाओं के क्रम, व्यक्तियों के प्रेरणाओं और सामाजिक संबंधों पर अधिक बल दिया जाता है। सूचनाएं एकत्रित करने के लिए इसमें प्राथमिक एवं द्वितीयक दोनों स्रोतों का प्रयोग जो है किया जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसने समाज संगठन में राज्य की अपेक्षा व्यक्ति को अधिक महत्व प्रदान किया है? ऑप्शन नंबर ए है James Jayes, option number B है A W Green, option number C है जे एस मिले और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है एडवर्ड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जेम्स जायड। जेम्स जायस ने सामाजिक संगठन में व्यक्ति की महत्ता को स्वीकार करते हैं। उनका विचार है कि समाज के संगठन में व्यक्ति राज्य की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य है समाज में वह स्थिति जिसके मूल में होता है। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है ऊंची आमदनी, ऑप्शन नंबर बी है उच्च कोट का ज्ञान, ऑप्शन नंबर सी है वीरता मूलक कार्य और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है ऊंची जात में जन्म। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऊंची जात में जन्म। ठीक है, आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य, आरोपित प्रतिष्ठा से तात्पर्य उस परिस्थिति से है जो व्यक्ति को मात्र जन्म के आधार पर प्राप्त हो, हो जाती है। ठीक है, आरोपित परिस्थिति को प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को ना तो किसी योग्यता निपुणता की आवश्यकता होती है और ना ही मेहनत की। स्त्री, पुरुष, बालक, युवा, वृद्ध, ब्राह्मण, क्षत्रिय आदि आरोपित परिस्थिति के उदाहरण हैं। इन परिस्थितियों पर व्यक्ति का अपना कोई नियंत्रण नहीं होता। अर्जित एवं आरोपित परिस्थितियों की अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो सर्वप्रथम प्रयोग किया था राल्फ लिंटन ने। किसने किया था? तो सर्वप्रथम प्रयोग जो है राल्फ लिंटन ने किया था। ठीक है, अर्जित एवं आरोपित परिस्थितियों की अवधारणा का प्रयोग जो है सर्वप्रथम राल्फ लिंटन ने अपने दोनों, राल्फ लिंटन ने दोनों में अंतर प्रदर्शित करने के लिए जो है किया था। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, मैक्स मूलर का संबंध है। ऑप्शन नंबर ए है प्रकृतिवाद से, ऑप्शन नंबर बी दिया गया है अनुप्राणवाद से, ऑप्शन नंबर सी है निर्जात केंद्रिकतावाद से और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है अध्यात्मकवाद से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि प्रकृतिवाद से। मैक्स मूलर का संबंध धर्म की उत्पत्ति के प्रकृतिवाद की अवधारणा से है। मैक्स मूलर का प्रकृतिवाद जीवित सत्तावाद का ही एक रूप है। इन्होंने धर्म की उत्पत्ति को प्राकृतिक शक्तियों एवं घटनाओं घटनाओं की पूजा में जो है ढूंढा है। प्रकृति की असीम विशालता एवं शक्ति के, के शक्ति के सम्मुख मनुष्य नतमस्तक होता है तो धर्म की उत्पत्ति होती है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक परिवर्तन सामान्यतः हुआ करते हैं। ऑप्शन नंबर ए है निरर्थक, ऑप्शन नंबर बी है हिंसात्मक, ऑप्शन नंबर सी है एकदम अचानक और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सतत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सतत। सामाजिक परिवर्तन एक सर्वव्यापी घटना है, यह सभी समाजों एवं सभी कालों में होता रहता है। मानव समाज के उत्पत्ति काल से लेकर आज तक इसमें कोई परिवर्तन, अनेक जो है परिवर्तन हुए हैं, ठीक है, और होते रहेंगे। मानव इतिहास में कोई भी ऐसा समाज नहीं रहा है जो परिवर्तन के दौर से गुजरा ना हो और पूर्णतः स्थिर और अस्थायी हो। प्रोफेसर डेविस के अनुसार यह तथ्य प्रोफेसर डेविस के अनुसार यह तथ्य सदैव विद्यमान रहने वाला है कि विश्व के अनेक तत्वों के अनुरूप समाज अपरिहार्य रूप से सदैव परिवर्तित होता रहता है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, हिंदू विवाह में विच्छेदन के लिए कौन सा कारण जिम्मेदार है? तो कौन सा कारण जिम्मेदार है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है विजातीय विवाह के वजह से बंधनों का टूटना, ऑप्शन नंबर बी है अनुबंधी तरीकों से विवाह की धारणा पर ज़्यादा जोर दिया जाना, ऑप्शन नंबर सी है बहुविवाह प्रथा पर रोक लगाना और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है अंतरजातीय विवाह एवं विधवा पुनर्विवाह को सामाजिक अनुमोदन दिया जाना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अनुबंधी तरीके से विवाह की धारणा पर ज़्यादा जोर दिया जाना, ठीक है। पारंपरिक रूप में विवाह दो या दो से अधिक विषम लिंगियों के बीच समानजोनोमित औपचारिक तथा अपेक्षाकृत अस्थायी लैंगिक संबंधों की एक व्यवस्था एवं नियमाचारों का एक पुंज है, जो पारिवारिक जीवन के लिए आवश्यक पारस्परिक दायित्वों एवं अधिकारों द्वारा इन्हें एक सूत्र में बांधता है। आजकल आधुनिक समाज में विवाह के इस पारस्परिक दृष्टिकोण को आधुनिक युवाओं द्वारा स्वीकार किए जाने में झिझक होने लगी है। अतः अनुबंधी तरीके से विवाह की धारणा पर दूर जो है जोर दिया जाना विवाह विच्छेद का प्रमुख कारण है। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, नगरीकरण के संयोजनात्मक सिद्धांत का संबंध है। ऑप्शन नंबर ए है गैने से, ऑप्शन नंबर बी है गेटेल से, ऑप्शन नंबर सी है के जुंग से और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है मेरिल से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि गैने से। क्या हो जाएगा? गैने से। नगरवाद के लक्षणों यानी कि विचारों एवं व्यवहारों के रूप के विकास एवं प्रसार की प्रक्रिया नगरीकरण कहलाती है। ठीक है, रॉबर्ट गैने ने नगरीकरण के संयोजनात्मक सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। उन्होंने आधुनिक अनुदेश सिद्धांतों का इन्हें जो है आधुनिक अनुदेशन सिद्धांतों का जनक भी माना जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, हिंदू कोड बिल द्वारा लड़कियों को कानूनी विवाह की उम्र को बढ़ाकर 15 वर्ष किया गया था। कब किया गया था? ऑप्शन नंबर ए है 1920 में, ऑप्शन नंबर बी है 1930 में, ऑप्शन नंबर सी है उन्नीस सौ अट्ठावन में और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है 1956 में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C, option number D यानी कि 1956 में। हिंदू कोड बिल के अंतर्गत निम्नलिखित कानून थे: हिंदू उत्तराधिकार, हिंदू वसीयत अधिनियम, विधवा विवाह, विवाहित स्त्री के संपत्ति अधिकार, तलाक, भरण पोषण कानून आदि। कुछ समय पश्चात इनका नाम बदलकर शारदा एक्ट कर दिया गया। शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस, शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस के तहत 14 वर्ष से कम आयु की लड़की का विवाह कानूनी अपराध था, परंतु हिंदू विवाह अधिनियम 1955, परंतु उन हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत लड़कियों की विवाह की उम्र 15 वर्ष जो है कर दी गई थी। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, जिस पद्धति के तहत जातिगत क्रम परंपरा में ऊपर उठने के लिए कोई जात किसी उच्चतर जात की आदतों, परंपराओं एवं अनुष्ठानों को अपनाती है उसे कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है आत्मसात्मीकरण, ऑप्शन नंबर बी है संस्कृतिकरण, ऑप्शन नंबर सी है विलयीकरण और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है अभिज्ञानीकरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि संस्कृतिकरण। एम एन श्रीनिवास के अनुसार संस्कृतिकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई निम्न हिंदू जात का कोई जनजाति अथवा अन्य समूह किसी उच्च और प्रायः द्विज जात की दिशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और जीवन प्रकृति को बदलता है उसे संस्कृतिकरण कहते हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, पैरेटो के अनुसार निम्नलिखित में से कौन लोमड़ी किस्म के अभिजन का उदाहरण है? ऑप्शन नंबर ए है औद्योगिक तानाशाह, ऑप्शन नंबर बी है यूरोपियन लोकतंत्र, ऑप्शन नंबर सी है हिटलर, हिटलरीय तानाशाही और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है राजनैतिक लोकतंत्र। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि राजनैतिक लोकतंत्र। पैरेटो ने अपने परिभ्रमण के सिद्धांत का विश्लेषण शासक वर्ग तथा गैर शासक वर्ग को व्यक्ति के गुणों के आधार पर दो भागों में बांटा जा सकता है, जैसे शेर और लोमड़ी। ज्ञात ज्ञात व्यक्त हो कि पैरेटो ने शेर और लोमड़ी की अवधारणा को मैकियावेली से लिया है। पैरेटो के अनुसार लोमड़ी में प्रथम श्रेणी के प्रेरकों यानी कि संयोजन के विशिष्ट चालक की प्रधानता होती है। जिन लोगों में ऐसे प्रेरकों की प्रधानता होती है वो वे लोग कभी वफादार नहीं हो सकते हैं। ये लोग समझा जो है समझ बूझकर या झूठे वादे या धोखाधड़ी के सहारे शासन करने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे भारतीय नेताओं को इसी श्रेणी में रखा जा सकता है। यह राजनैतिक लोकतंत्र का उदाहरण है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, किसके अनुसार जीवधारी प्राणी की तरह समाज का विकास सरल से जटिल रूप में होता चलता है? ऑप्शन नंबर ए है मार्गन, ऑप्शन नंबर बी है स्पेंसर, ऑप्शन नंबर सी है विकासवादी गण और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है डार्विन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि स्पेंसर। सामाजिक विज्ञानों के श्रेणी में उद्विकास की अवधारणा के प्रथम प्रयोगकर्ता हर्बर्ट स्पेंसर थे। स्पेंसर ने उद्विकास की व्याख्या करते हुए कहा है कि जीवधारी प्राणी और समाज दोनों में ही आकार की वृद्धि सरल से जटिल की ओर होती है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, पिता की बहन की पुत्री के साथ विवाह है, क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सोरोरेट, ऑप्शन नंबर बी है पैटर्नल क्रॉस कजिन मैरिज और ऑप्शन नंबर सी दिया गया है इंडोगैमी, ऑप्शन नंबर डी है हाइपोगैमी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पैटर्नल क्रॉस कजिन मैरिज। ठीक है, विषमलिंगी सहोदरजनों के संतानों यानी कि जैसे ममेरे फुफेरे भाई बहनों के बीच होने वाला विवाह विलिंग सहोदर विवाह कहलाता है। विलिंग सहोदर विवाह का मतलब क्रॉस कॉजिन मैरिज, ठीक है, कहलाता है। इस प्रकार के विवाह के दो रूप प्रचलित हैं। बहन के लड़के और भाई की लड़की के बीच विवाह को वरीयता दिए जाने वाले विवाह को मातृपक्षी विलिंग सहोदर सहोदरज विवाह जो है कहा जाता है, जहां भाई के लड़के और बहन की लड़की के बीच विवाह वरीयता दी जाती है, तो यह पितृवक्षी सहोदरज कहलाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, सामाजिक गतिशीलता से तात्पर्य है। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है सामाजिक क्रम परंपरा में किसी व्यक्ति या समूह की ऊर्ध्वमुखी गति। ऑप्शन नंबर बी है सामाजिक क्रम परंपरा में किसी व्यक्ति या समूह की अधोमुखी गति। ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक क्रम परंपरा में किसी व्यक्ति या समूह की क्षैतिज गति और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है उपर्युक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपर्युक्त सभी। सामाजिक गतिशीलता सामाजिक जगत में पद प्रस्थित या प्रस्थित संसरण में होने वाले परिवर्तनों का संकेत देती है। सामाजिक गतिशीलता अधोमुखी, ऊर्ध्वगामी व क्षैतिज तीनों रूपों में होती है। साधारणतः अर्थों में आय के बढ़ने या घटने के कारण किसी व्यक्ति का एक वर्ग से दूसरे वर्ग में प्रवेश की स्थिति सामाजिक गतिशीलता को इंगित करती है। इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप हमारे इस वीडियो इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल पर अभी तक जितने भी प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए गए हैं उन सभी के पीडीएफ अवेलेबल हैं, जिसे आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों के लिए रेगुलर मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जा जाता है, जिसे यदि आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करते हैं तो आप जो है फ्री में मॉक टेस्ट भी दे पाएंगे। और आज से फ्रेंड्स हमारे टेलीग्राम चैनल पे फुल लेंथ का मॉक टेस्ट यानी कि टोटल 125 क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट पूरे दो घंटे में जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। तो यदि आप जो है अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आपका एग्ज़ाम से दस दिन पहले ही फुल लेंथ जो है प्रैक्टिस हो जाएगा। और आप फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को लोगों तक जो है शेयर कीजिए, जिससे वो भी मॉक टेस्ट का जो है लाभ ले सकें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया करवा दिया गया है, तो आप लोग वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। आज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्बर्ट स्पेंसर के अनुसार सामाजिक क्रम विकास की कुंजी क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सामाजिक अनुकूलन, ऑप्शन नंबर बी है प्राकृतिक चयन, ऑप्शन नंबर सी है सामाजिक चयन और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सामाजिक संस्था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्राकृतिक चयन। स्पेंसर ने प्राकृतिक चयन के नियम को मानव समाज पर लागू किया है और यह निष्कर्ष निकाला है कि अस्तित्व के लिए संघर्ष मनुष्य तथा अन्य जीवित प्राणी प्राणी के बीच तथा स्वयं मनुष्य या मनुष्यों के बीच निरंतर होता रहता है। इसी संघर्ष में केवल सबसे ज़्यादा सबसे योग्य योग्यतम प्रणाली ही जीवित रहता है, उसे उत्तरजीविता का सिद्धांत कहा जाता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, टानीज के अनुसार पड़ोस है एक किस्म का। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है आदिम समूह, ऑप्शन नंबर बी है समुदाय, ऑप्शन नंबर सी है गैसल सॉफ्ट और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है सामाजिक समूह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि समुदाय। क्या कहा जा, क्या, क्या, क्या कहा जाएगा?
ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गैसल साफ्ट, यानी कि टानिज के अनुसार पड़ोस ए, पड़ोस है एक किस्म का गैसल साफ्ट। गैसल साफ्ट जर्मन भाषा का एक शब्द है जिसका प्रयोग जो है, जिसका जो प्रयोग है यह जो है होता है कहाँ पे। फ्रेंड्स एक बार फिर से इस क्वेश्चन को अपन देख लेते हैं, इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजन है। क्वेश्चन है टानीज के अनुसार जो है, टानीज के अनुसार पड़ोस है एक किस्म का, तो एक किस्म का क्या है? तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह एक समुदाय है। ठीक है, गेमिनशाफ्ट जर्मन भाषा का एक शब्द है जिसका प्रयोग समाजशास्त्र में समुदाय के अर्थ में किया गया है। इस अवधारणा की रचना सन अठारह सौ सत्तासी में हुई है। कहाँ पे? इस अवधारणा की रचना सन अठारह सौ सत्तासी में एक टानीज ने अपनी रचना गेमिनशाफ्ट एंड गैसेलशाफ्ट में की है। टानीज के अनुसार समुदाय के अंतर्गत वे सामाजिक संबंध आते हैं जो पारस्परिक विश्वास, स्नेह, सहानुभूति की भावना पर आधारित होते हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वह होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि समुदाय, यानी कि टानिज के अनुसार पड़ोस एक किस्म का समुदाय है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज हमारा अगला प्रश्न है, संस्कृति एक है। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है अंतर्निष्ठ आचरण, ऑप्शन नंबर बी है मनुष्य की व्यक्तिगत कुल परंपरा, ऑप्शन नंबर सी है अर्जित आचरण और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अर्जित आचरण। ईवी टायलर के अनुसार संस्कृत व जटिल संपूर्णता जिसमें ज्ञान, विश्वास, कलाएं, नैतिक विधि, प्रथाएं और वे सभी योग्यताएं सम्मिलित की जाती हैं जिन्हें समाज के सदस्य के रूप में मानव अर्जित करता है, अर्थात संस्कृत सीखी जाती है, यह एक अर्जित व्यवहार है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, इनमें से कौन एक प्रतियोगिता है? इसमें इनमें से कौन एक प्रतियोगिता है? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है ईरान इराक युद्ध, ऑप्शन नंबर बी है एक सौंदर्य प्रतियोगिता, ऑप्शन नंबर सी है मेरठ में हुआ सांप्रदायिक संघर्ष और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है मोहन बगान एवं मोहम्मदन स्पोर्टिंग क्लब के बीच फुटबॉल मैच। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डेविस के अनुसार प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धी या प्रतियोगिता को जो है यह सामर्थ्य देती है कि वह परस्पर वांछित किसी लक्ष्य की प्राप्ति में दूसरों को सिर्फ पीछे छोड़ दें। इसे अत्यंत सकारात्मक सामाजिक प्रक्रिया माना जाता है। मैक्स वेबर ने प्रतिस्पर्धा को शांतिपूर्ण संघर्ष कहा है, जिसमें शांतिपूर्ण प्रयत्नों के द्वारा जो है अवसरों तथा लाभों पर नियंत्रण प्राप्त किया जा सकता है। प्रतिस्पर्धा को सामाजिक प्रगति का एक आवश्यक कारक भी माना जाता है। क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मोहन बगान एवं मोहम्मदन स्पोर्टिंग क्लब के बीच फुटबॉल मैच। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसके द्वारा, किसके संदर्भ में विजातीय विवाह को सजातीय विवाह माना जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए है गोत्र, ऑप्शन नंबर बी है सपिंड, ऑप्शन नंबर सी है प्रजाति और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है प्रतिस्पर्धा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि गोत्र। हिंदुओं में गोत्र विवाह निषेध है। विज्ञानेश्वर ने गोत्र का अर्थ स्पष्ट करते हुए कहा है कि वंश परंपरा में जो नाम प्रसिद्ध होता है उसी का गोत्र कहा जाता है, उसी को जो है गोत्र कहा जाता है। इस प्रकार एक गोत्र के सदस्यों द्वारा अपने गोत्र से बाहर विवाह करना ही गोत्र बहिर्विवाह कहलाता है। हिंदू विवाह अधिनियम द्वारा वर्तमान में संगोत्र विवाह हटा दिया गया है, किंतु व्यवहार में आज भी इसका प्रचलन है। क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट की कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पे हमारा सूची नंबर वन दिया गया है और ये हमारा सूची नंबर दो है, हमें इनका आपस में मिलान करना है। तो आइए मिलान करते हैं। पहला दिया गया है हमारा समाज में व्यवहार करने के मान्यता प्राप्त या स्वीकृत तरीके। समाज में व्यवहार करने के मान्यता प्राप्त या स्वीकृत तरीके यह किससे संबंधित है? तो यह मैकाइवर से संबंधित है। दूसरा है रिवाजों को निर्दिष्ट करने की एक सामान्य अभिव्यक्ति, यह किससे संबंधित है? तो यह आग वर्ण से संबंधित है। तीसरा है दैनिक जीवन व्यवहार के ढांचे, यह किससे संबंधित है? तो यह गिलिन एवं गिलिन से संबंधित है। और चौथा दिया गया है वर्ग के सदस्यों के क्रियाकलाप की सामान्य साधारण आते यह किससे संबंधित है? तो यह रयूटुर एवं हार्ट से संबंधित है। तो इस वजह से क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, मातृसत्तात्मक परिवार प्रथा मानी जाती है। ऑप्शन नंबर ए है मुसलमानों द्वारा, ऑप्शन नंबर बी है ब्राह्मणों द्वारा, ऑप्शन नंबर सी है भीलों द्वारा और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है केरल के नायरों द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी यानी कि केरल के नायरों द्वारा। पारिवारिक संगठन का ऐसा रूप मातृसत्तात्मक कहलाता है जिसमें सत्ता की व्यवहारिक एवं औपचारिक दोनों दृष्टि में से मुखिया परिवार का प्रचलन तीनों क्षेत्रों में पाया जाता है। पहला है ब्रह्म पहला है ब्रह्मपुत्र के दक्षिण तट पर निवास करने वाले खासी तथा गारो जनजातियां, दूसरा है केरल के नायर जनजातियां और तीसरा है दक्षिण भारत के कदार जनजा कदार पुड़ियन जनजातियां। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आज हमारा अगला प्रश्न है, किसी औद्योगिक समाज का ढंग होता है। ऑप्शन नंबर ए दिया गया है नियो नियो लोकल निवासगत ढांचा, ऑप्शन नंबर बी है बाई लोकल निवासगत ढांचा, ऑप्शन नंबर सी है पैट्री लोकल निवासगत ढांचा और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है मैट्री लोकल निवासगत ढांचा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नियो लोकल निवासगत ढांचा। जब वैवाहिक दंपति न पति के स्वजनों के साथ रहे और न पत्नी के परिवार में बल्कि नई बल्कि नया ही घर जो है बसा कर रहते हैं, तब इसे नर स्थनी यानी कि नियो लोकल परिवार कहते हैं। आधुनिक समाज में निवास की दृष्टि से परिवार का यही रूप सर्वाधिक प्रचलित है। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आज हमारा अगला प्रश्न है, विवाह शिशु उत्पादन एवं अनुरक्षण हेतु एक अनुबंध है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? ऑप्शन नंबर ए है दुर्खीम, ऑप्शन नंबर बी है मैकाइवर, ऑप्शन नंबर सी है मैलिनोवस्की और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है वेस्टरमार्क। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मैलिनोवस्की के द्वारा। मैलिनोवस्की के अनुसार विवाह बच्चों की उत्पत्ति और देखभाल हेतु इकरारनामा होता है। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा अगला प्रश्न है, वेस्टरमार्क के अनुसार मनुष्य ने आरंभ में किस किस्म की विवाह प्रथा को अपनाया था? ऑप्शन नंबर ए है बहुपत्नीवाद, ऑप्शन नंबर बी है बहु बहुविवाहवाद, ऑप्शन नंबर सी है एक पत्नीवाद और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है स्वच्छंद संभोगवाद। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप लोगों से पिछले प्रैक्टिस सेट में पूछा गया था, जिसमें से जो है कई लोगों ने इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था। इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था रियाना बानो ने, परमेंद्रा राय ने, अनुभा पांडे, स्मृति राय, अलका सिंह, प्रीति शर्मा, सुधा यादव, पिंकी मौर्य, गौरव सिंह, पूनम शर्मा, कविता सैनी, राजा बाबू परवीन, नीतू कुमारी, इंदु यादव, अर्चना श्रीवास्तव, अदिति सिंह, तनु गुप्ता, जयप्रकाश शर्मा, सुमन यादव, रंजना यादव, लिजजारा प्रियजारा, मनोज कुमार, सुमन सिंघल, विनीशा दुबे, आंचल सक्सेना, राजेंद्र राय, सिंह चंदन, विवेक तिवारी, पवन कुमार गिरी, कविता दुबे, सुनील कुमार, रजनी, मीना देवी, राजीव राठौर, आकांक्षी सिंह, नीता चौहान, पिंकी यादव और मनु गुप्ता ने, यानी इन सभी ने इस क्वेश्चन का सही जवाब दिया था। तो आइए जानते हैं कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक पत्नीवाद। विवाह के प्रकार के संबंध में वेस्टरमार्क का यह कथन है कि विश्व प्रसिद्ध, यह कथन विश्व प्रसिद्ध है कि एक विवाह ही विवाह का एकमात्र सच्चा रूप है और यह जो है और रहेगा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, वेस्टरमार्क ने कहा है कि विवाह के प्रकार के संदर्भ में वेस्टरमार्क ने कहा है कि यह वेस्टरमार्क का यह जो है विश्व प्रसिद्ध कथन है कि एक विवाह ही विवाह का एकमात्र सच्चा रूप है और यह जो है आगे भी रहेगा। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आज हमारा लास्ट प्रश्न है, बढ़ती हुई विभिन्नता एवं बढ़ते हुए समाजों के आकार को सामाजिक परिवर्तन का लक्षण किसने माना है? ऑप्शन नंबर ए है एल टी हॉबहाउस ने, ऑप्शन नंबर बी है कार्ल मार्क्स ने, ऑप्शन नंबर सी हर्बर्ट स्पेंसर ने और ऑप्शन नंबर डी दिया गया है पी एम सोरोकिन ने। फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि हमारे प्रैक्टिस सेट के लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ दिए जाते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा कि क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को अपने नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर कंसिडर करेंगे। फ्रेंड, जैसा कि हमारा टारगेट था हंड्रेड प्लस जो है प्रैक्टिस सेट का। सो फाइनली हम लोग आज 94 प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर चुके हैं। उम्मीद करते हैं कि हम जल्द ही 100 प्लस जो है प्रैक्टिस सेट आप लोगों के लिए प्रोवाइड करा देंगे। और आप लोग जो है फुल लेंथ मॉक टेस्ट के लिए बिल्कुल रेडी रहिएगा ऑन टाइम। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, आप लोगों को आज फुल मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। तो चलिए मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।